Radhe Radhe Sri Harivansh. आइए लीला में प्रवेश करें। हम कर रहे थे तुव अधीन सदा हो तो हे श्री राधे प्राणाधार। इसी लीला के अंतर्गत छोटी छोटी लीलाएं थी। लास्ट वाली जो हमने की थी उसमें मैया यशोदा के कहने पर चंद्रावली जी जी कन्हाई को देवापराध बन जाने पर क्षमा करवाने के लिए बरसाने ले जाती हैं। अब उसी के आगे ये अलग लीला है। अरे ईला, इधर सुन तो। मैं समीप जाकर खड़ी हुई तो चंद्रावली जीजी ने कहा, बहन तनिक जाकर श्री किशोरी जू और सखियों से कहना एक नई सखी देवी की पूजा करने आई है, अतः सारी पूजन सामग्री लेकर गिरिराजू के समीप निकुंज मंदिर में पहुंच जाएं। फिर कान में बोली, श्याम सुंदर के लिए लहंगा फरिया भी लेती आना। मैंने हंसकर श्याम सुंदर की ओर देखा और चल पड़ी बरसाने की ओर। आज लगता है ठाकुर जी सखी बनेंगे इस लीला में। राका, सुन बहन, क्या कहती है जीजी, आज श्यामजू के तुम्हारे साथ बंधे हुए से कैसे चले आ रहे हैं? सो सब बाद में सुन लेना। अभी तो तुम जाकर सब सखियों की सखियों को समाचार दे दो कि सब गिरिराज निकुंज में पहुंच जाएं। क्यों सखी, सबका वहाँ क्या काम है? पूजा तो मैं करूँगा और तू करवाएगी। इन सबको वहाँ बुलाकर क्या करोगी? श्याम सुंदर ने पूछा। तुम तो गंवार के गंवार ही रहे कान्हा जू। पूजा कई प्रकार की होती है, पंचोपचार, षोडशोपचार, राजोपचार, महाराजोपचार। तुम जो धूप दीप नैवेद्य अक्षत पुष्प से पूजा करते हो वह तो साधारण पूजा है। हमारे यहाँ तो सदा महाराजोपचार पूजा होती है। ऐसी सो ऐसी पूजा तो तुमने कब कहाँ देखी होगी। अपना भाग्य आज खुल गया समझो। अच्छा सखी, मेरा मेरा भाग्य खुलने से क्या होगा? भाग्य खुलने से सब इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। सच सखी? तब तो तू मुझसे सम्राटोपचार पूजा करा ले, तेरे पांव पड़ू सखी। तुम्हारा ऐसा कौन सा कार्य अटका पड़ा है श्याम सुंदर, जिसके लिए इतनी चिरोरी कर रहे हो? सखी, मेरा ब्याह नहीं हो रहा। भद्र का, विशाल का, अर्जुन का, मेरे बहुत से सखाओं के एक नहीं कई कई विवाह हो चुके, किंतु मेरा तो अब तक एक भी विवाह नहीं हुआ। मैया कहती है, गोपियां तुझे चोर लबार कहती हैं, इसी से कोई बेटी नहीं देता।
तो ऐसा करना, जब पूजा परिक्रमा करके प्रणाम करो तो उस समय अपनी अभिलाषा देवी से निवेदन कर देना। उस समय कोई वहाँ ना होगा। जिस छोरी से विवाह करना हो उसका नाम भी निवेदन कर देना। यदि ऐसा हो जाए सखी तो तेरा उपकार सदा स्मरण रखूँगा। श्याम सुंदर ने कहा, आहा, ऐसे ही तो सियाने हो ना, चार दिन में सब भूलकर मुँह चिढ़ाने लगोगे। चंद्रावली जीजी ने हंसकर कहा, नहीं सखी, जो तू कहे सो ही करूँगा। सच? सच सखी। तो सुनो श्याम सुंदर, तुम मुझसे ब्याह कर लो। श्याम सुंदर एक बार दुविधा में पड़ ठिठके रह गए, फिर हंसकर बोले, मेरी सगाई तो श्री किशोरी जू से हुई है, किंतु सखी भद्र दादा के तो सात विवाह हो गए, अब दो चार यदि मेरे भी हो जाएं तो क्या बुरा है। श्याम सुंदर, हमारे यहाँ का नियम है कि देवी की पूजा कोई पुरुष नहीं कर सकता। निकुंज मंदिर में जाकर चंद्रावली जीजी ने कहा, तो सखी ये बात मुझे पहले ज्ञात नहीं थी। तो सखी ये बात तुझे पहले ज्ञात नहीं थी? क्यों मुझे इतनी दूर तक दौड़ाया? श्याम सुंदर ने निराश खेदयुक्त स्वर में कहा, ये बात नहीं श्याम। तो दूसरी क्या बात थी सखी? क्या पहले मैं तुझे नारी दिखा था और यहाँ आकर पुरुष दिखने लगा हूँ? श्याम सुंदर खींच कर बोले, एक उपाय है। चंद्रावली जीजी सोचते हुए बोली, यदि तुम घाघरा फरिया पहन लो तो नारी वेश हो जाएगा, फिर कुछ दोष नहीं लगेगा। मैं लुगाई बनूंगा? नहीं, ये मुझसे नहीं होगा। श्याम सुंदर खिसियाते हुए बोले, देखो श्याम सुंदर, देवी का कोप उतरेगा तो तुम्हारा जन्म भर विवाह ना होगा। कौन देखने वाला है यहाँ, तुम जानो कि हम। देवी के वरदान से जिससे चाहो विवाह कर सकोगे। अब तुम्हें जो सोच विचार करना हो शीघ्र कर लो, मुझे देर हो रही है, मैया डांटेगी मुझको। श्याम सुंदर कुछ क्षण विचार करते रहे, फिर बोले, अच्छा सखी, जैसा यहाँ का नियम हो वैसा कर ले, पूजा में कोई दोष नहीं रहना चाहिए। श्याम सुंदर को लहंगा चोली और फरिया पहनाकर चंद्रावली जीजी उन्हें दूसरे कक्ष में ले गईं। वहाँ सब सखियाँ पूजा की तैयारी कर रही थीं। इन दोनों को देखकर सब समीप आ गईं। अरे सखी, ये सांवरी सखी तो बड़ी सलोनी है। किस गोप की बेटी है ये? क्या नाम है? कोई पाहुनी है क्या? इस प्रकार के अनेक प्रश्न सुनकर चंद्रावली जीजी हंसकर बोली, हाँ सखी, ये पाहुनी है, नाम सांवरी सखी है। आज देवी का पूजन यही करेगी। तुम सब सावधानी से सहायता करो। इसके पश्चात सांवरी सखी की बाँह पकड़ कर कहा, चल तुझे श्री किशोरी जी के समीप ले चलूं। देख, तू तू गाँव की गवार है। राजा महाराजाओं से भला तुझे कब काम पड़ा होगा। वहाँ जाने पर भली भांति पृथ्वी पर सिर रखकर फिर चरण छू कर प्रणाम करना, समझी? लठ की भांति खड़ी मत रहना। ये हमारी राजकुमारी हैं। <clears throat> श्याम सुंदर ने सिर हिलाकर स्वीकृति दी और सकुचाते हुए श्री किशोरी जी के समीप पहुँचे। वेश की लज्जा और दर्शन के आनंद से उनके पाँव डगमगा रहे थे। श्री किशोरी जी माला गूंथ रही थी। सांवरी सखी ने प्रणाम किया तो चंद्रावली जीजी से मधुर स्वर में पूछा, ये कौन है जीजी? पाहुनी है, नाम सांवरी सखी है, चंद्रावली जीजी ने हंसकर कहा। जब सांवरी सखी ने प्रणाम कर सिर उठाया तो दोनों की दृष्टि दौड़कर आलिंगनबद्ध होकर अपना आपा खो बैठी। ये देवी का पूजन करने आई है बहन, चंद्रावली जीजी ने सचेत करते हुए कहा। पूजा के पश्चात दोनों भली प्रकार देख लेना एक दूसरे को। सब उठकर मंदिर में गईं। देवी गिरिजा को सबने प्रणाम किया और पूजा आरंभ की। सखियाँ सामग्री ला ला कर रख रही थीं। ललिता जीजी और विशाखा जीजी उनमें से क्रमशः प्रथम प्रयुक्त होने वाली वस्तु को श्री किशोरी जी के समीप सरका देती और श्री किशोरी जी निर्देश देते हुए सांवरी सखी को दे देती। चंद्रावली जीजी विधि बता रही थी और बहुत सी सखियाँ मंगल गा रही थी। एक प्रहर पर पूजा चली। नैवेद्य के पश्चात परिक्रमा और कुसुमांजलि अर्पण कर सांवरी सखी ने प्रणाम करते हुए नयन मूंद हाथ जोड़े। देवी का ध्यान करके अपनी अभिलाषा निवेदन करो, चंद्रावली जीजी ने कहा। जो तुम वन, मन, वचन और कर्म से एकाग्र होकर प्रार्थना करोगी तो देवी तुरंत इच्छा पूरी करेगी। अच्छा सखी, अब देवी के सम्मुख नृत्य प्रदर्शित करो। श्याम सुंदर ने विवशता पूर्ण दृष्टि से चंद्रावली जीजी की ओर देखा। हाँ सखी, ये भी पूजा का ही अंग है, तुम चिंता छोड़ो, वाद्य हम बजा देंगी। विवश सांवरी सखी उठ खड़ी हुई।
किशोरी जू एक उच्चासन पर विराजित हुई और अन्य सखियाँ उनके दाएँ बाएँ बैठ गईं। ललिता जीजी और विशाखा जीजी देवी पर चंवर डुला रही थीं। आठ दस सखियाँ वाद्य लिए संकेत की प्रतीक्षा कर रही थीं। सांवरी सखी ने पाँव ठुमकाकर ताल और गुनगुनाकर राग बताया। वाद्य मुखर हो उठे। अब कौन से राग पे गाया और क्या गाया, ये हम कल करेंगे। तब तक के लिए राधे राधे, Sri Harivansh.